हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त, स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल ट्रू इंजीनियर्स पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारी इंटरव्यू PSU सीरीज चल रही है, उसमें अब तक मैं पांच वीडियोस अपलोड कर चुका हूं, जिसमें हमने पाइप फिटिंग के बारे में पढ़ा, पाइप्स के साइज के बारे में पढ़ा, सॉरी Distillation के बारे में पढ़ा, Heat Exchanger के बारे में पढ़ा। दो वीडियोस मैंने इसमें पेट्रोलियम रिफाइनरी संबंधित डाली थी। इसी सीरीज में मैं आज एक और वीडियो आपके लिए लेके आया हूं जो हमारी Pumps के ऊपर बेस है। पंप किसी भी केमिकल प्रोसेस प्लांट का एक बेहद आवश्यक हिस्सा है। एक जगह से दूसरी जगह आपको लिक्विड या फ्लूइड ट्रांसपोर्ट कराना हो तो बिना पंप के वो पॉसिबल नहीं है। तो पंप कौन-कौन से होते हैं वो इस वीडियो में हम जानेंगे। पंप के साथ क्या-क्या दिक्कतें होती हैं, किन फैक्टर्स पे हमारा पंप का सिलेक्शन होता है, और ये सब इस वीडियो में जानेंगे। बेसिकली ये वो क्वेश्चंस हैं जो किसी भी इंडस्ट्री में आप इंटरव्यू देने जाओगे तो आपसे पूछे जाएंगे। और अगर आप, आप कहते हो कि फ्लूइड मैकेनिक्स आपका सब्जेक्ट है तो पंप के ऊपर आपसे क्वेश्चंस जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करने से पहले मेरे यूट्यूब चैनल ट्रू इंजीनियर्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। साथ ही साथ वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। कमेंट जरूर करें जो भी आपके दिक्कत है, कोई डाउट रह जाते हैं या किसी और टॉपिक पर आप वीडियो चाहते हैं तो उसको कमेंट करें। कोशिश करूंगा कि बहुत आपके वो डाउट्स जल्दी से जल्दी क्लियर कर दूं। तो चलिए शुरू करते हैं Pumps के बारे में। तो इस वीडियो में हमने कुछ टॉपिक्स जो कवर किए हैं वो क्या है, पंप, बेसिकली पंप होता क्या है, किन फैक्टर्स पे पंप की चॉइस डिपेंड करती है, रोटरी पंप का यूज क्या होता है, कैविटेशन क्या होता है, प्रिमिंग क्या होती है, एनपीएसएच क्या होती है, कैरेक्टरिस्टिक कर्व्स क्या होते हैं पंप के, बेसिकली सेंट्रीफ्यूगल पंप के, एफिनिटी लॉज क्या होते हैं, पंप की एफिशिएंसी क्या होती है, एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है सेंट्रीफ्यूगल पंप की, और पंप की ट्रबल शूटिंग्स की, पंप की कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है उसको दूर कैसे कर सकते हैं। ये जो बेसिकली हमने सेंट्रीफ्यूगल पंप के लिए ही आधार बन के बनाया है। तो सबसे पहले जानते हैं पंप क्या होता है। पंप एक मैकेनिकल डिवाइस है जो मैकेनिकल एनर्जी को हाइड्रोलिक एनर्जी में कन्वर्ट करता है, जिससे हम लिक्विड को या फ्लूइड को एक लो लेवल से हाई लेवल पर ले जाते हैं।
पंप बेसिकली दो तरह के होते हैं, रोटोडायनामिक पंप और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप। जो सेंट्रीफ्यूगल पंप है वो रोटोडायनामिक पंप है और पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट पंप में हमारा रेसिप्रोकेटिंग पंप, रोटरी पंप जिसमें हमारे स्क्रू पंप आते हैं और गियर पंप आते हैं। रेसिप्रोकेटिंग पंप भी में दो प्रकार के होते हैं, पिस्टन पंप और plunger pump. Factors on which choice of pump depends, कि किन किन फैक्टर्स पे पंप का सिलेक्शन या पंप की चॉइस डिपेंड करती है। तो सबसे पहले है quantity of liquid to be handled, कि हमें लिक्विड की कितनी क्वांटिटी को हैंडल करना है। दूसरा होता है कि head against which liquid is to be transported या पंप्ड, कि किस हाइट तक या किस हेड तक हमें लिक्विड को पंप करना है। Flow rate required to be handled, कि कितना फ्लो रेट को हमें हैंडल करना है, कितना फ्लो रेट हमें चाहिए। लिक्विड की नेचर कैसी है, यानी कि वो कम विस्कस है, ज्यादा विस्कस है। डिलीवरी पे प्रेशर कितना चाहिए कि जहां पंप लिक्विड को पहुंचाएगा वहां पर हमें प्रेशर कितना चाहिए। पंप की एफिशिएंसी एंड कॉस्ट, कॉस्टिंग हमारी क्या है पंप की। तो रोटरी पंप के यूजेस क्या है? तो रोटरी पंप तीन तरह के होते हैं, screw pump, gear pump, vane pump. तीनों के हमने यूज इसमें बताए हैं। तो स्क्रू पंप है वो हाई विस्कस फ्लूइड्स को ट्रांसपोर्ट में काम आता है, जैसे एस्फाल्ट है या लुब्रिकेंट्स है, इनके ट्रांसपोर्टिंग में काम आता है। Gear pump high viscous fluids जैसे कि crude oil, liquid chemicals, vegetable oil, इनके ट्रांसपोर्टेशन में काम आता है। और vane pump, vane pump auto transmission में, पावर स्टीयरिंग जो हमारे ऑटोमोबाइल्स उनकी होते हैं उनके पावर स्टीयरिंग वगैरह में, ऑटो ट्रांसमिशन बॉक्स में काम आता है। ये अच्छा वैक्यूम भी जनरेट करता है। व्हाट इज कैविटेशन? अब हम चल रहे हैं अब सेंट्रीफ्यूगल पंप की तरफ। यहां से, यहां से हम जो हमारी वीडियो शुरू हो रहा है, लेक्चर जो चल रहा है, अब वो हमारा सेंट्रीफ्यूगल पंप पे बेस होता जाएगा। कैविटेशन, यदि सक्शन लाइन का प्रेशर लिक्विड के वेपर प्रेशर से कम हो जाता है तो क्या होगा? कुछ लिक्विड वेपर्स में फ्लैश हो जाएगा, यानी कि कुछ लिक्विड हमारा वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा। इस फिनोमिना को कहते हैं कैविटेशन। जब कैविटेशन होगा तो लिक्विड की पंपिंग नहीं होगी और ये पंप को डैमेज करेगा। क्यों? क्योंकि जो बबल्स बनेंगे वो जाकर इंपेलर पे कोलैप्स करेंगे, इंपेलर से टकराएंगे तो इंपेलर को नुकसान पहुंचाएंगे। तो cavitation should be avoided. Cavitation को हमें, हमें बचना चाहिए, पंप को बचाना चाहिए। What is priming?
कई बार आपने देखा होगा, घरों में भी देखा होगा कि जैसे आप पंप ऑन करते हैं तो पानी नहीं आ पाता। वो क्यों होता है? वो इसलिए होता है कि सक्शन लाइन में और पंप केसिंग में एयर के बबल्स आ जाते हैं। तो उन बबल्स को, एयर को रिमूव करने की जो प्रोसेस होती है उसे ही प्रिमिंग कहते हैं। तो प्रिमिंग करी जाती है पंप को स्टार्ट करने से पहले। इसमें क्या होता है, सक्शन लाइन और पंप केसिंग को हम उस लिक्विड से भर देते हैं जिस लिक्विड को पंप कराना होता है। इसके बाद क्या होता है, पंप को स्टार्ट करते हैं और डिलीवरी वॉल्व को क्लोज कर देते हैं। इससे जो रोटेटिंग इंपेलर होता है वो लिक्विड को पुश करता है डिलीवरी पाइप में। इससे क्या हुआ, उसके बाद हम डिलीवरी वॉल्व को ओपन कर देते हैं और जितनी भी एयर होती है वो सब लिक्विड से बाहर निकल जाती है। ये जरूरी क्यों होती है? ये जरूरी इसलिए होती है कि एयर की जो डेंसिटी होती है वो लिक्विड से बहुत कम होती है, जिस वजह से डिलीवरी पर प्रेशर जनरेट नहीं हो पाता। अगर एयर होगी तो प्रेशर होता है, आपने पढ़ा एच रो जी, अगर रो कम हो जाएगा तो डिलीवरी प्रेशर बहुत कम मिलेगा, ठीक है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, हमें उस एयर को निकालना होता है जो लाइन में आ जाती है, जिससे हमें डिलीवरी प्रेशर हमें प्रॉपर मिले। एनपीएसएच बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जनरली एनपीएसएच पे क्वेश्चन पूछा ही जाता है, चाहे वो आपके कोई भी इंटरव्यूज हो और या रिटन एग्जाम्स भी हो, तो एनपीएसएच पे क्वेश्चन आता ही आता है। देखो, मैंने बताया था अभी आपको कि अगर सक्शन लाइन का प्रेशर वेपर प्रेशर से कम हो जाता है तो कैविटेशन हो जाएगी, और मैंने बताया कैविटेशन को हमें अवॉइड भी करना चाहिए। तो कैविटेशन को अवॉइड करने के लिए जो प्रेशर सक्शन पॉइंट पे हो वो वेपर प्रेशर से ज्यादा होना चाहिए लिक्विड के। तो वो जित-, प्रेशर जितना अमाउंट से ज्यादा होना चाहिए उसे ही एनपीएसएच कहते हैं। समझ लीजिए दोबारा से कि pressure at suction point must be higher than vapour pressure of the liquid by certain value, कि कुछ वैल्यू से ज्यादा होना चाहिए। और ये एनपीएसएच वही वैल्यू होती है कि जितनी वैल्यू से जो हमारा सक्शन प्रेशर होना चाहिए वो वेपर प्रेशर से ज्यादा होना चाहिए। दूसरे शब्दों में NPSH is the amount by which pressure at the suction point of the pump expressed as head of liquid to be pumped is in excess of vapour pressure, यानी कि सक्शन पॉइंट का प्रेशर वेपर प्रेशर से कितना ज्यादा है होना चाहिए वो एनपीएसएच है। और जो सक्शन पॉइंट का जो प्रेशर होता है वो वेलोसिटी हेड और प्रेशर हेड का सम होता है, जिसे हम एब्सोल्यूट प्रेशर हेड भी कहते हैं। तो NPSH is absolute pressure head at suction minus vapour pressure head. This is your NPSH.
सेंट्रीफ्यूगल पंप के परफॉर्मेंस कर्व देखो, पंप की डिजाइनिंग जनरली एक सेट ऑफ कंडीशंस पे होती है, एक हेड के लिए, एक वेलोसिटी, एक स्पीड के लिए और एक एफिशिएंसी के लिए। लेकिन इंडस्ट्री में जरूरी नहीं कि अगर आपको आज एक हाइट पर लिक्विड पहुंचाना है तो कल भी वहीं पहुंचाना पड़े, आपकी कंडीशंस चेंज हो जाती हैं। तो कंडीशंस चेंज होंगी तो पंप की परफॉर्मेंस भी चेंज कर होगी। तो उनकी परफॉर्मेंस को स्टडी करने के लिए ही ये कैरेक्टरिस्टिक कर्व बनाए जाते हैं। ये जो कर्व होते हैं ये पंप की परफॉर्मेंस या ऑपरेटिंग कैरेक्टरिस्टिक को बताते हैं, इसलिए इन्हें परफॉर्मेंस कर्व या कैरेक्टरिस्टिक कर्व कहते हैं। ठीक है, ये जो कर्व होते हैं ये हेड डिस्चार्ज, एफिशिएंसी डिस्चार्ज और पावर इनपुट डिस्चार्ज, ये तीन कर्व बनाए जाते हैं। पहला curve head and discharge, efficiency and discharge, power input and discharge rate, इन तीन के बीच में कर्व बनाए जाते हैं। फिलहाल ये कर्व मैंने आपको बना के, अ, बनाया हुआ है। इसमें डिटेल्ड के लिए आप कैरेक्टरिस्टिक कर्व के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल मैं आपको समझा देता हूं कि देखिए, शुरू में जो हमारा कैपेसिटी क्यू या डिस्चार्ज रेट है वो बढ़ रहा है तो हमारी एफिशिएंसी भी बढ़ रही है, लेकिन एक मैक्सिमम पॉइंट पर पहुंचकर उसके बाद हमारी एफिशिएंसी कम होनी शुरू हो जाती है। ठीक है, तो ये हमारा एफिशिएंसी और डिस्चार्ज कर्व है। दूसरा है हमारा हेड और डिस्चार्ज कर्व कि आपने देखा कि जैसे जैसे मेरा डिस्चार्ज रेट बढ़ता जा रहा है, मेरी जो हेड है वो कम होता जा रहा है। ठीक है, हेड मेरा कम होता जा रहा है। इसके बाद देखिए आप ब्रेक हॉर्स पावर और वाटर हॉर्स पावर कर्व। तो ये जो ब्रेक हॉर्स पावर है बेसिकली ये इनपुट पावर है कि हमने पंप को ऑपरेट करने के लिए कितने इनपुट दी है, और जो वाटर हॉर्स पावर है ये वो पावर है जो पंप ने लिक्विड को दी है एक सर्टेन हाइट पर जाने के लिए, यानी कि power input brake horse power और पावर आउटपुट जो पंप से मिली वो ब्रेक हॉर्स पावर है। इसलिए पावर जो आउटपुट है वो हमेशा ब्रेक हॉर्स पावर से कम होगी। जब हम मैक्सिमम एफिशिएंसी पॉइंट से स्ट्रेट परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं, एक लंबवत रेखा ड्रॉ करते हैं, तो जिस पॉइंट पर हेड डिस्चार्ज कर्व को वो पॉइंट कट करता है उस पॉइंट को ब्रेक इवन पॉइंट कहते हैं, या इसे इसी पॉइंट को ड्यूटी पॉइंट भी कहते हैं। यानी कि ये वो पॉइंट होगा जिस कंडीशंस पर पंप को रन किया जाएगा। तो मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दे दिया पंप का।
हेड कैरेक्टरिस्टिक कर्व का दोबारा बता देता हूं कि जैसे जैसे शुरू में डिस्चार्ज बढ़ा, एफिशिएंसी शुरू में बढ़ती है, मैक्सिमम पहुंचने के बाद वो फिर डिक्रीज होना शुरू कर देती है। हेड जैसे जैसे डिस्चार्ज बढ़ता जाएगा, हेड मेरा कम होता जाएगा। ब्रेक हॉर्स पावर जितनी पंप को इनपुट पावर दी गई और वाटर हॉर्स पावर जितनी पा, पावर पंप ने दी, तो हमेशा आउटपुट पावर कम होती है, इसलिए वाटर हॉर्स पावर जो है वो कम है। जब हम मैक्सिमम एफिशिएंसी पॉइंट से एक लंबवत परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं तो जिस पॉइंट पर वो हेड डिस्चार्ज को कट करेगा वो पॉइंट होता है हमारा break even point, duty point. ये वो पॉइंट होता है जिस पॉइंट पर पंप हमारा ऑपरेट होगा। इसके बाद आता है हमारे पंप के एफिनिटी लॉज। ये हर जगह आपको नहीं मिलेंगे। एफिनिटी लॉज स्पीड का और इंपेलर के डायमीटर का पंप की परफॉर्मेंस पे क्या इफेक्ट पड़ता उसको बताते हैं। ये सेंट्रीफ्यूगल पंप की परफॉर्मेंस को बताने में एक इंपॉर्टेंट रोल ऑपरेट करते हैं। इन्हें स्केल अप पर्पसेस के लिए भी यूज किया जाता है। क्या होते हैं ये? ये देखिए, देखिए फ्लो रेट इनके पता चलता है कि Q one upon Q two is equal to N one upon N two is equal D one upon D two, यानी कि फ्लो रेट वो आरपीएम जो इसमें जो स्पीड है एन वन इंपेलर की स्पीड एन वन और एन टू उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और साथ साथ इंपेलर के डायमीटर के भी प्रोपोर्शनल है। हेड एच वन और एच टू वो इंपेलर की स्पीड और डायमीटर के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है और पावर वो इंपेलर की स्पीड के और डायमीटर के क्यूब में प्रोपोर्शनल है। ये एफिनिटी लॉज ध्यान रखिएगा, बहुत बार पूछे जाते हैं कि क्या रिलेशनशिप होती है हेड जो हमारा डिस्चार्ज रेट है क्यू वो स्पीड के और डायमीटर के प्रोपोर्शनल है, हेड डायमीटर और स्पीड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है और पावर एच पी वन यानी horse power, power in kilowatt, तो एच पी वन जो हॉर्स पावर है बेसिकली एच पी टू होता है नीचे, H P one H P two जो होते हैं वो क्यूब के प्रोपोर्शनल है। इसके बाद है पंप की एफिशिएंसी। तो पंप की एफिशिएंसी क्या है? Basically ratio of useful hydraulic work perform to the actual work input, कि कितना वर्क परफॉर्म किया डिवाइड बाय एक्चुअल वर्क। इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं efficiency is power delivered to the fluid divide by the power supply to the pump, कि पंप ने कितनी पावर फ्लूइड को दी डिवाइड बाय पंप को कितनी पावर हमने दी या मोटर ने दी।
ये हमेशा 100% से कम होगी। जनरली सेंट्रीफ्यूगल पंप के लिए जो एफिशिएंसी होती है वो 60% के आसपास होती है। सेंट्रीफ्यूगल पंप की कुछ एडवांटेजेस भी हैं, जैसे कंस्ट्रक्शन सिंपल है, डिजाइन सिंपल है, स्टेडी डिलीवरी हमें डिस्चार्ज मिलता है, मेंटेनेंस कॉस्ट इसकी काफी कम होती है, space as compare to other pumps कम लेता है और बहुत सारे लिक्विड्स की रेंज को ये हैंडल कर सकता है। लेकिन कुछ डिसएडवांटेज भी क्या है कि सेल्फ प्रीमिंग नहीं होती, इसमें प्रीमिंग करनी पड़ती है। लो एफिशिएंसी पे 50 से 65% की एफिशिएंसी पे ऑपरेट करते हैं, मैंने बताया जनरली 60% के आसपास एफिशिएंसी रहती है सेंट्रीफ्यूगल पंप की। और विस्कस फ्लूइड्स को, जिनकी विस्कोसिटी श्यानता ज्यादा होती है, उन फ्लूइड्स को यह हैंडल नहीं कर सकता। ये ट्रबल शूटिंग, ट्रबल शूटिंग बेसिकली क्या है कि अगर इनमें से कोई प्रॉब्लम होती है तो क्या रीजन हो सकता है कि अगर पंप पंपिंग ना करे, फेल्स टू स्टार्ट पंपिंग, तो रीजंस क्या हो सकते हैं कि वोल्टेज कम हो सकती है, प्रिमिंग ना हुई हो पंप की, इंपेलर का रोटेशन गलत हो सकता है, स्टैटिक हेड जो जिस हाइट पे हमें ले जाना है वो रेटेड हेड से बहुत ज्यादा हो जाए, सक्शन लाइन में क्लॉग, क्लॉगिंग हो जाए, या स्पीड, इंपेलर की स्पीड स्लो। तो ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं जिस वजह से पंप हमारा पंपिंग ना कर रहा हो। दूसरी रीजन, दूसरी प्रॉब्लम क्या आ सकती है, पंप ने एक बार तो पंपिंग करी और उसके बाद पंपिंग स्टॉप कर दी। उसका रीजन क्या हो सकता है कि सक्शन लाइन में कहीं लीकिंग हो रही हो, या सक्शन लाइन में कहीं एयर पॉकेट्स बन गए हो, या सक्शन लिफ्ट बहुत ज्यादा हो। इसके बाद आ सकता है कि पंप बहुत ज्यादा पावर ले रहा हो तो स्पीड में भी टू हाई। आपने पढ़ा है एफिनिटी लॉज में कि पावर जो होती है वो स्पीड के क्यूब के प्रोपोर्शनल होती है। अगर स्पीड ज्यादा होगी तो पावर उसके क्यूब के अकॉर्डिंग चेंज होगी। हेड में भी लो और pump delivers too much liquid, कि हेड कम है और पंप बहुत ज्यादा लिक्विड डिलीवर कर रहा है। पंप, अ, लिक्विड जो हम डिलीवर कर रहे हैं उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी बहुत ज्यादा हो, यानी कि डेंसिटी बहुत ज्यादा हो जाए उसकी, और पंप रॉन्ग डायरेक्शन में ऑपरेट कर रहा हो, तो ये रीजंस हो सकते हैं। और एक ट्रबल शूटिंग हो सकती है पंप अपने कैपेसिटी और प्रेशर तक नहीं जा रहा हो, तो इसमें क्या हो सकता है कि डिस्चार्ज हेड वो ज्यादा हो एंटिसिपेटेड से, इंपेलर पार्शियली क्लॉग्ड हो सकता है, सक्शन लिफ्ट बहुत ज्यादा हो, या स्टफिंग बॉक्स जो पैकिंग होती है वो डिफेक्टिव हो सकती है। दोस्तों ये थे सेंट्रीफ्यूगल पंप से जनरली इंटरव्यू में पूछे जाने वाले क्वेश्चंस, और ये क्वेश्चंस ये हवा में ही नहीं है, मेरे जो सीनियर्स स्टूडेंट्स या कलीग्स जो अलग-अलग कंपनीज में हैं, ये उनसे बात करके मैंने ये तैयार की है। जो भी मैं इंटरव्यू सीरीज तैयार कर रहा हूं वो सब उन लोगों से बात कर करके कि क्या इंटरव्यू में पैटर्न चल रहा है, क्या क्या क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, उनके आधार पर तैयार कर रहा हूं। उम्मीद है कि आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे।
या कोई डाउट रह जाता है तो मुझे कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। Thank you.